दोस्तों, सिर्फ एक बार के इस्तेमाल से ही आपके चेहरे से झुर्रियाँ, दाग धब्बे, एक्ने का प्रॉब्लम या फिर आपके चेहरे से ग्लो ख़त्म हो गए हैं या फिर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स के निशान हैं, ये सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों जो पैक मैं आपको बताने वाली हूँ, ये पैक लगाने से आपके चेहरे के जितने भी प्रॉब्लम है वो सारी दूर हो जाएंगी। और दोस्तों सबसे अच्छी बात ये है कि इस पैक को बनाने के लिए आपके किचन में ही सारी चीज़ें मिल जाएंगी, आपको बाहर से कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो एक जाते जाते एक लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आप लोग बाद में लाइक करना भूल जाते हो, तो जाते जाते एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इस पैक को बनाने के लिए आपको लेना है तीन चम्मच बेसन। जी हाँ दोस्तों, झुर्रियाँ हटाने के लिए बेसन से अच्छा रेमेडी कोई नहीं है, तो आपको लेना है तीन चम्मच बेसन। दोस्तों बेसन में जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो कोई भी चीज़ में नहीं होती है, तो चेहरे की झुर्रियाँ हटाने के लिए बेस्ट रेमेडी है बेसन। इसके बाद आपको लेना है आधा चम्मच के करीब एलोवेरा। दोस्तों एलोवेरा आपकी स्किन को टाइट करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है ये, तो आपको आधा चम्मच के करीब एलोवेरा लेना है इतना मात्रा में। उसके बाद आप ऐड करना है एक चुटकी हल्दी पाउडर यानी कि टर्मेरिक पाउडर। ये आपके चेहरे की दाग धब्बे हटाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और इसके बाद आपको लेना है आधा चम्मच के करीब हनी। हनी आपके चेहरे पर ग्लो लेकर के आएगा। अगर आपके चेहरे से चमक चली गई है, आपके चेहरे से ग्लो ख़त्म हो गए हैं, तो ये आपके चेहरे पर बहुत अच्छा से ग्लो लेकर के आएगा। आपने मेरा बहुत सारे वीडियो में देखा होगा कि मैं हनी का इस्तेमाल करती हूँ, वो इसलिए दोस्तों कि इससे आपके चेहरे पर चमक आती है और आपके चेहरे पर बहुत ही सुंदर सा ग्लो आता है। और इसके बाद आपको लेना है एक टमाटर और इस तरह से इसका रस निकालना है सिर्फ। आप देख सकते हो एक टमाटर मैंने काटा है और इस तरह से आपको रस निकाल लेना है। और इस टमाटर को फेंकना नहीं है, आप चाहें तो इसे सब्जियों में इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों टमाटर में भी विटामिन सी होता है, ये आपके चेहरे पर ग्लो लेकर के आता है और साथ ही साथ ही आपके चेहरे की झुर्रियाँ हटाता है। और टमाटर का वीडियो मैंने पहले भी बना चुकी हूँ और उसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है। दोस्तों मैं कोई भी रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करने से पहले मैं खुद से ट्राई करती हूँ, उसके बाद ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। अभी इस टमाटर को आप सब्जियों में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आपको लेना है बादाम ऑयल। आपने देखा होगा मैं सारी वीडियो में बादाम ऑयल का इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि ये आपकी फेस की, आपकी स्किन की ड्राइनेस को दूर करके ये आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड मुलायम बनाता है। अभी इसमें आपको थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक फेस पैक बनाना है, बिल्कुल थिक सा, इसे पतला बिल्कुल नहीं करना है। तो चलिए यहाँ पर मैंने पैक बना चुकी हूँ, तो आप इसको बताती हूँ इसे अप्लाई आपको कैसे करना है।
सबसे पहले आपके अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लेना है।
और दोस्तों इस पैक को आपको हफ्ते में तीन बार इस्तेमाल करना है। और इस पैक को कोई भी लगा सकते हो, वो चाहे फिर गर्ल्स हो या फिर बॉय हो, ये सबके लिए सूटेबल है।
अभी इसे लगाने के बाद से आपको कम से कम 20 मिनट तक रखना है, अच्छे से इसको सूखने देना है। उसके बाद हम इसको धोएंगे, वॉश करेंगे मतलब।
तो जैसे कि आप देख सकते हो 20 मिनट हो चुका है और थोड़ा सा हल्का सा सूख भी गया है ये। तभी इसको इस तरह से आप गीला तावल करके एक पोंछ लीजिए, वरना आप पानी से भी धो सकते हैं।
तो इस तरह से आप अपने चेहरे को ग्लोइंग एंड खूबसूरत बना सकते हैं, गोरा बना सकते हैं, अपने चेहरे के झुर्रियाँ हटा सकते हैं, दाग धब्बे को हटा सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि ये बिल्कुल नेचुरल है, इससे आपके चेहरे पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।